हेलो स्टूडेंट्स, नेक्स्ट हम डिस्कस करेंगे एग्जांपल नंबर 13। यहाँ पर भी सेम ही है जो लास्ट में डिस्कस किया था, बस यहाँ पर क्या दे रखा है, 3 डिजिट दे रखा है। तो जब 3 डिजिट की बोल रहा है तो 1 2 3 4 5 6 7 8 मोड 1000 कर दो आप इसको। अब सेपरेट कर सकते हैं हम दोनों को, बिल्कुल सेपरेट कर सकते हैं। कैसे, 1 2 3 4 जो है उसके इक्वल में क्या आ जाएगा मेरे पास, मोड ऑफ 1000। अगर मैं मोड ऑफ 1000, अ, बचाऊंगा इसमें तो 2 3 4 बचेगा मेरे पास। कितना बचेगा, रिमाइंडर लिख रहा हूँ यार, 2 3 4 5 6 7 8 के लिए मेरे पास क्या बचेगा, 678 मोड 1000, ऐसा ही कुछ होगा बिल्कुल। अब आप क्वेश्चन पे देखो, है ना, 1 2 3 4 मल्टीप्लाई 5 6 7 8 मोड ऑफ 1000 जो है उसके इक्विवेलेंट में 1 2 3 4 मोड 1000, ठीक है, फिर मल्टीप्लाई 5 6 7 8 मोड 1000, ऐसा ही होगा ना, बिल्कुल। अब इसका सॉल्यूशन अभी मैंने बताया, ये होगा आपके पास 2 3 4 मोड ऑफ 1000 और इसका सॉल्यूशन होगा 6 7 8 मोड ऑफ 1000, ऐसा ही होगा, बिल्कुल ऐसा ही होगा। अब आप मुझे ये बताओ, 234 678 को दोनों को एक साथ कर लूं फिर से, तो 234 मल्टीप्लाई 678 एक साथ में लगा देते हैं हम यहाँ पर मोड 1000, है ना। 234, 234 को मैं मल्टीप्लाई कर रहा हूँ 678 से, 678 1 5 8 6 5 2, 1 5 8 6 5 2। अब इसका फिर से मोड निकालेंगे तो लास्ट डिजिट क्या बनेगी मेरे पास, 652 मोड 1000। पता ना क्या लिखता हूँ मैं यहाँ पे, रिमाइंडर लिखता हूँ, इसे डिवाइड करेंगे तो रिमाइंडर बचेगा 652। इसका मतलब यहाँ पे आंसर लिख रहा हूँ मैं इसका, देख लेना एक बार। Find the last 3 digit of the product, last 3 digit of the product 1 2 3 4 multiply 5 6 7 8 is 652। बताओ समझ में आया क्या, बताओ समझ में आया क्या, क्लियर है यहाँ पे। This is complete example number 13।